नमस्कार, एक बार फिर दोबारा से स्वागत आपका haryananews24 पे। मैं हूं Munna Lamba, मेरे सहयोगी Prince Lamba के साथ। हम मौजूद आज फिर दोबारा से jhinjhar गांव में, charkhidadri नया जिला बना है। हम jhinjhar गांव में उपस्थित पहली बार sunilphogat 77 बार रैंक लेके upsc की परीक्षा क्लियर की है, पास की है। और मेरे साथ खास बातचीत उनके पिताजी कल भी मौजूद थे, माताजी, पूरे परिवार के सदस्यों से बातचीत करवाई, लेकिन हमारे साथ sunilphogat बातचीत से वंचित रह गए थे हम। तो आज उनके साथ कई विषयों पे बातचीत करेंगे, क्योंकि तीसरा अटैम्प्ट था, कई नौकरियां छोड़ी, पचास पचास साठ साठ लाख का पैकेज भी छोड़ा। उनका मकसद सीधा मछली की आँख था, अर्जुन का निशाना मछली की आँख था। तो उन्होंने सिर्फ एक ही निशाना था, मुझे upsc क्लियर करना है और मुझे कोई बड़े रैंक मिले और उसके साथ ही मैं किसी की अच्छी पब्लिक डीलिंग करूं और अच्छी पोस्ट पे हमारा, तो कहीं ना कहीं डीसी के पोस्ट पे इनका नियुक्ति होना निश्चित है, क्योंकि 77वां रैंक अच्छा खासा रैंक है इनका। सुनील, haryananews24 पर बहुत बहुत स्वागत आपका।
धन्यवाद सर आपका आने के लिए।
sunilphogat जी, फोगाट का पहले बात तो आपने पूरा नाम रोशन कर दिया पूरे haryana का फोगाट का। और फोगाट खाप अभी देख रही है, सुन रही है। फोगाट खाप के बहुत फ़ोन आए कल से हमारे पास, आपको फोगाट का एक लड़का आया है, उसका इंटरव्यू करना है। तो पूरे भारत को, पूरे haryana को सबसे अच्छी बात ये लगी हमें यहाँ पे, अब एक गांव से जुड़े हैं और गांव के अंदर ही रह के निकले हैं और माँ बाप को भी पहचानते हैं, आप भाई भतीजे को पहचानते हैं, बुआ फूफा को जानते हैं आप। नहीं तो upsc क्लियर करने वाले कई बच्चे ऐसे होते हैं जो पैरासूट से ही बाहर रहते हैं, बाहर से ही बन जाते हैं, गांव से उनका कोई लिंक नहीं रहता, कोई नाता नहीं रहता दूर दूर का, और वो कभी गांव में गाय बगैर वो आते भी नहीं हैं। तो सबसे अच्छी बात है गांव से निकले हैं, गांव से जुड़े हैं, सबको पहचानते हैं, खेतीबाड़ी करना जानते हैं और पशुओं का चारा काटना, दूध निकालना, सब बातें जानते हैं और बहुत ही गरीब फैमिली से हैं, कोई इतना बड़ा राजा महाराजा फैमिली नहीं आपकी। तो सुनील, 77 रैंक लाके कैसा लगा आपको, पहले ये बताइए आज।
सर मैं बहुत खुश महसूस कर रहा हूँ। अ, मेरी रैंक आई और मैंने अपने मम्मी पापा का, दादा दादी का जो सपना था वो पूरा किया और ख़ुद भी जो मैंने हार्ड वर्क, अ, किया था उसका मेरे को सक्सेस मिली, तो मैं बहुत खुश महसूस कर रहा हूँ सर।
तीसरा अटेम्प्ट था ये आपका?
हाँ जी सर, सीरियसली, अ, जो मैंने सीरियस अटैम्प्ट दिए थे, मेरा थर्ड अटैम्प्ट था ये।
तो ये थर्ड था, दो आप जो दो आपने क्लियर किए वो नहीं कर पाए, तो उसमें क्या कमी रही आपकी?
सर मेरी मेन जो डेफिशिएंसी थी वो ऑप्शनल में थी। I was continuously not getting good marks, तो अब की बार I prepared very hard and cleared it. अब की बार I got around 293 in optional.
तो सुनील, मैं एक बात जानना चाहता हूँ, जैसे आप दो बार आपने किया, तीसरी बार फिर दोबारा से, तो आपको डर नहीं लगा कहीं कि कहीं विचलित नहीं हुए, कभी ना कर पाऊँ तीसरा भी, फिर कभी मुश्किल हो जाए, कभी 50-60 लाख का पैकेज हाथ से चला जाए, कभी आप कमांडेंट, असिस्टेंट कमांडेंट लगे थे, वो नौकरी भी कहीं हाथ से ना चली जाए, तो कभी किसी समय आपको ऐसा डर नहीं लगा?
सर डर तो बहुत बार लगता था, जब भी फेल होता था, रिजल्ट देखता था, फेल होने के बाद बहुत डर लगता था मुझे हर बार। पर उस टाइम पे मेरी फैमिली थी जिसने मेरा साथ दिया, मेरे दोस्त थे जिन्होंने मेरा साथ दिया, एंड दे केप्ट सेइंग कि we believe in you, you will do one day. मेरे पापा जी थे, इन्होंने मेरे को बार बार मोटिवेट किया, इन्होंने मेरे को एग्जाम्पल दिए, ये मेरे को गाइडेंस करते थे कि इंटरव्यू का इनको जो भी सोर्स मिलता था वो मेरे को भेजते रहते थे। ये ये बताते रहते थे कि यहाँ से प्रिपेयर कर सकता है, ऐसे प्रिपेयर कर सकता है। मेंस में मैं मेरे मैं फेल हो रहा था, जिन्होंने बताया कि आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी चाहिए, चाहिए तो ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ से भी गाइडेंस मिल सके ले लो। तो मेन इनका हो रहा था योगदान उस चीज़ में, और मेरी पूरी फैमिली मेरे को मेरे पीछे खड़ी थी सर। जब भी मैं फेल होता था तो मेरे को हर बार सपोर्ट करते थे।
ये पापा ही हैं तो सारी दुखिया झेल के मेरे साथ बैठे देख। बच्चा डीसी बना है, लेकिन ये बताते थे रेगुलर कहाँ क्या करना है आपको, कहाँ से क्या थोड़ी सी शिक्षा लेनी है, कहाँ से नोट्स लेने हैं, किसके पास जाना है। साहब अपनी नौकरी भी साथ साथ करना, घर को संभालना, पूरे परिवार को संभालना, उसके साथ डीसी की तैयारी करवाना। तो शायद ही ये इसकी जगह होते तो खुद डीसी बन जाते आज ये कभी ना कभी। मैं आपके पास दोबारा लौटता हूँ। सर क्या नाम बताया था आपने?
मेरा नाम है जी रणवीर सिंह।
फौज से रिटायरमेंट
जी जी।
ये तो आप पूरे दिन ये क्या वो घूमते रहते थे कहीं ना कहीं, क्या ऐसी चीज़ बेटे के लिए लेके आऊँ और वहाँ उसके बाद डालूँ मैं?
फौज से स्ट्रगल कर रहा होता है तो कई बार जो मेरे साथ जॉब करने वाले जो मेरे से सीनियर कैंडिडेट होते थे, मैं कई बार उनसे भी शेयर करता था।
आप थोड़ा सा रिलैक्स हो जाइए पहले। पिताजी भावुक की आंखों में आंसू हैं और अभी थोड़ा सा बोलने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है क्योंकि बेटा डीसी लगा है। बेटे से ज़्यादा मेहनत यहाँ से हुई है। ये आप देख लीजिए, खुद बेटा अपने ज़ुबान से बता रहा है कि पिताजी जहाँ भी मैं अटकता था वहाँ मेरे पिताजी मेरे साथ खड़े रहते थे और मेरे लिए अलग-अलग सामग्री ढूंढते रहते थे। यानी कि एजुकेशन यानी पढ़ाने की जो होती थी UPSC में जो काम आती है, वो पूरे दिन ये है लौह पुरुष, ये ढूंढता रहता था कि बेटा कहीं मार ना खा जाए, बेटे को कुछ करना है। और साहब पचपन साठ लाख का पैकेज ठुकराया, वो भी इन्हीं की देन थी। इन्होंने कहा बेटा कोई टेंशन नहीं है, आप साठ लाख का फॉरेन कंट्री के जो भी थे वहाँ विजिट था और वहाँ साठ सत्तर लाख का पैकेज था। इन्होंने कहा कोई दिक्कत नहीं, आप कीजिए। पिताजी इससे बाद में बात करेंगे, अभी थोड़ा सा भावुक है। क्यों भावुक?
सर खुशी भी है और जो स्ट्रगल भी देखा इन्होंने वहाँ पूरी फैमिली ने, तो वो थोड़ा इमोशनल होना बनता है सर, वो उसी का है सारा का सारा। तो
आपकी मम्मी पिताजी से भी ज़्यादा भावुक होती है, कल भी आपकी मम्मी रोने लगी थी। सबसे पहले कैमरे के सामने मुझे एक वादा कीजिए, चाहे कितनी भी दिक्कत आए आपको, चाहे आग में कूदना पड़े, चाहे आपको कुछ भी करना पड़े, मम्मी पापा का कभी भरोसा नहीं तोड़ेंगे आप।
ये सर नहीं तोड़ूंगा मम्मी पापा का भरोसा मैं कभी भी। और ये अभी मैं पास हो गया तो इतने इमोशनल हो रहे हैं, लेकिन मैं जब भी फेल होता था इन्होंने मेरे सामने कभी ऐसे नहीं दिखाया कि तू फेल हो गया एंड ये वो। मम्मी का पापा मेरे को सोर्सेज बताते थे मम्मी का, और मेरी बुआ है, इनका इमोशनल सपोर्ट रहता था मेरे साथ हमेशा। इन्होंने मेरे को कभी ऐसे वीक महसूस नहीं होने दिया।
शादी के बाद बहुत कुछ बदल जाता है और आप इतनी बड़ी पोस्ट पे हैं और आपकी शादी भी इतनी बड़ी पोस्ट पे होगी, लेकिन मैं हमेशा आशा करूँगा मम्मी पापा का कभी दुख नहीं पहुँचेगा।
मैं कोशिश करूँगा सर, मतलब कोशिश क्या करूँगा, मैं नहीं पहुँचाऊँगा उनको दुख, तो वो जो कहेंगे जैसा कहेंगे मैं वैसा करूँगा सर।
तो पिताजी रो रहे हैं हम थोड़ा सा और खुशी के आंसू ही है, क्योंकि एक बेटा इतनी बड़ी पोस्ट पे है और माताजी की आंखों में खुशी के आंसू हैं लगातार, क्योंकि बड़ा खून पसीना एक करके सींचा है इन्होंने। और साहब जो गरीब होते हैं ना, जो मध्यम वर्ग के, वो गरीब ही होते हैं, बड़ी मुश्किल होती है यहाँ तक बेटों को लेके आने में, क्योंकि ये इंजीनियर, डॉक्टर्स, नेता का बेटा, उनको कभी पैसे का भाव नहीं होता। आपने कितने घंटे पढ़ाई की?
दस घंटे तो रेगुलर था, कभी कभी ज़्यादा चौदह पंद्रह घंटे भी हो जाती थी, तो एक आध बार आठ सात आठ घंटे भी हो जाती थी, पर कंसिस्टेंटली टेन इलेवन आवर्स की स्टडी रिक्वायर है UPSC में, और वो भी अगर सही डायरेक्शन में की जाती है तो, अदरवाइज़ कई गलत सोर्सेज उठा लेते हैं, गलत वे में पढ़ने लगते हैं, तो वो चीज़ भी फिर डिफ़िकल्टी क्रिएट कर देती है बाद में। तो कंसिस्टेंटली टेन इलेवन आवर्स की स्टडी हर एक दिन चाहिए सर इस एग्ज़ाम के लिए।
तो क्या अकेले रहते थे आप?
हाँ सर, मैं अकेले रहता था एक रूम पे, और फिर बाद में वहाँ पे जब रहने लगा तो दोस्त बन गए और हम फिर साथ में तैयारी करते थे।
ओके, तो कौन सी किताब आपका फोकस, एनसीईआरटी या कोई और कोई किताब?
सर मैंने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी है क्योंकि मेरा बेस स्ट्रॉन्ग था, तो मैंने मेनली जो स्टैंडर्ड बुक्स रहती हैं UPSC के लिए, जैसे लक्ष्मीकांत रहती है पॉलिटी के लिए, श्री राम की, श्री राम IAS की इकोनॉमी की बुक रहती है सर, और जियोग्राफी के लिए पीएमएफ IAS की बुक है। तो मेनली ये बुक्स पढ़ी है मैंने, एनसीईआरटीज़ मैंने नहीं पढ़ी सर, क्योंकि मैं सोचा कि वो वेस्टेज ऑफ टाइम होगा, क्योंकि अगर मैं जो चीज़ें मुझे पता है उनको बार बार फिर से पढ़ूंगा तो।
तो दो बार कहाँ चूक गए, कहाँ कमी रह गई आपकी दो बार?
सर फर्स्ट टाइम तो मैं जब अचानक से मेरा प्रीलिम्स क्लियर हो गया और मेरे को पता नहीं था मेंस के लिए पढ़ना है क्या है, तो मेन तो मेरी दिक्कत वहाँ पे थी। सेकंड टाइम में सर मैंने जीएस के लिए तैयारी की, ऑप्शनल में मेरा पास नहीं हुआ था, दो सौ नंबर ही थे। और सर लास्ट टाइम जब मैंने दिया था उसमें मेरी अच्छे से तैयारी थी सर, मेरे जीएस में अच्छे मार्क्स भी आए थे, पर ऑप्शनल के एक पेपर में मेरे को बहुत कम मार्क्स मिल गए थे।
उसके कारण मैं फेल हो गया। पर अब की बार कम्प्लीटली मैंने तैयारी करके अच्छे से दिया और मेरे को सफलता हासिल हुई सर।
गांव में बड़ा प्यार है आपके प्रति, क्या बात है, पूरा गांव हम कल यहाँ बैठे थे, सब आपको बहुत अच्छा बच्चा अच्छा, तो कोई तो खासियत आप फोगाट साहब। सुनील,
तो अब वो अपना प्यार दे रहे हैं मुझे, और तो ऐसा तो कुछ नहीं है सर कि मेरे अंदर कुछ अलग है तो। और गांव का बेटा जब ऐसे गांव से उठ के कुछ हासिल करता है तो सबको अपने गांव में यही है सोशल वो अच्छा है। शहरों में ये चीज़ नहीं देखने को मिलती है आजकल। तो जब गांव का कोई बच्चा ऊपर तक जाता है तो पूरे गांव वाले खुशी मनाते हैं एक साथ, और ये आपने कल भी देखा होगा।
सुनील, आपने अपनी माँ को ये क्यों कहा, माँ मैं लग जाता हूँ, मेरी तनख्वाह का मैं आपको मेरी सैलरी नहीं दूंगा महीने की, मैं गरीबों में बांटूंगा, पूरी सैलरी गरीबों के लिए लगाऊंगा, आप मेरे तनख्वाह की वेट मत करना। क्यों?
सर? क्योंकि गांव में रह के मैंने गरीब लोग कैसे अपना जीवन व्यतीत करते हुए देखा है, वो उनको कितनी मुश्किलें होती हैं मैंने वो भी देखी हैं। भूखे सो जाते हैं, उनको पहनने के लिए कपड़े नहीं मिलते, भरी दोपहरी में गर्मी के हैं वो नंगे पैर घूमते रहते हैं। तो सर मैंने सोचा कि अपने घर का वो है वो आराम से ये खर्चा चला सकते हैं, और जो मैं वो अपना सोशल सर्विस की तरफ ज़्यादा ध्यान दूंगा, तो ये मेन रीज़न था सर उस चीज़ के पीछे।
तो भाभी के साथ फाग बहुत खेलते थे आप, पानी लेके बाल्टी मार मार के पानी की, ये बड़ा चाव था आपको क्या है?
सर वो तो haryana का कल्चर है अपना, तो वो बचपन से ही खेलता था तो अच्छा लगता था वो।
तो सबसे फेवरेट भाभी कौन है? ज़्यादा भिगोते थे पानी से?
सर मैं तो सारी फेवरेट थी, सबके साथ खेलता रहता था सर मैं तो।
ओके, तो आपके बाद दोबारा लौटता हूँ, कई टॉपिक पे बात करेंगे। सर क्या कहेंगे बेटे के बारे में?
जी देखो, ऐसा है कि थोड़ा सा आप इसको भावुकता कहो या वैसे कह दो, क्योंकि कुछ असंभव चीज़ें जो होती हैं और जब उसको हासिल किया जाता है तो एक खुशी भी होती है या भावुकता है, दोनों ही चीज़ होती है, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी इसने अपने दिल में मतलब ये जब जज किया था कि भाई वो पैकेज वगैरह के बाद <clears throat> बोला पापा ये मैं तैयारी कर लेता हूँ, आगे पढ़ने का दिल है मेरा। तो फिर मैंने भी ऐसे जज किया था कि इसके दिल में कुछ है अच्छा करने का। तो
आपको भरोसा था, भरोसा था बेटे का?
बिल्कुल
क्योंकि 60 लाख का पैकेज ठुकराया तो उसमें पैसा सबको प्यारा होता है और 60 लाख छोटी कीमत नहीं होती। पूरी जीवन में गांव के लोग 60 लाख रुपए कभी कमा नहीं पाते हैं और आपने इतना बड़ा फैसला ले लिया बेटे के लिए। ठीक है बेटा, आप छोड़ दीजिए 60 लाख के पैकेज को, आप तैयारी कीजिए 2 साल के लिए।
नहीं, भरोसा पैकेज से नहीं होता, क्योंकि अगर जो बंदे मैं बाहर रहता था, मैं दुनिया के छोटे छोटे बच्चों को जैसे मैंने ट्रेनिंग भी किया है, उस टाइम अपने सीनियर को देखता था, जब मैं थोड़ा सा और सीनियर बना तो अपने जूनियर को देखता था, हम उनको कुछ काम देते थे, कुछ सीनियर हमें काम देते थे, को हम करते थे, गांव में छोटे बच्चों को देता था। तो ये पैकेज की वजह से जज और भरोसा नहीं था। भरोसा इसके ऊपर, इसको कोई भी मैं काम देता था या काम मिलता था तो इसको वो कंप्लीट करता ही था। तो उससे मतलब जज मतलब मैं आइडियल चाहे इनको बताओ मतलब लेकिन जज करता रहता था कि जब ये एक छोटे से दिए हुए काम को अपना पूरा करके और फिर वापिस उसका चाहे फीडबैक लगा लो इंग्लिश में भी वापस बताता था ये कमी रह गया है, हो गया।
तो बेटे पे पूरा भरोसा था।
हाँ बिल्कुल। तो इस तरह के जब बच्चे से फीडबैक या ऐसे पॉजिटिविटी मिलती है तो मतलब ये होता है अगर वो किसी काम को इच्छा से करने के लिए बोलेगा तो फिर उसमें हंड्रेड परसेंट सक्सेस है। जब हम कोई काम के लिए बोलते हैं उस काम को वो कर रहा है हंड्रेड परसेंट, लेकिन वो अपनी इच्छा से किसी चीज़ के लिए बोलेगा तो उसमें नोट सक्सेस का कोई सवाल ही नहीं होता।
तो ये डी, ये डीसी बनने का जो सपना था आपका था, आपकी पत्नी का था, या फिर बेटे का था, था किसका ये? मुझे भाई डीसी बनाना है बेटा, और कुछ नहीं, गांव की भाषा में भाई छोरो डीसी चाहिए हमने।
देखो ये सपना मेरा, मैं बाहर रहता था, मेरे सीनियर्स होते थे, मेरे सपोर्टिनेट होते थे, तो उनके बच्चे पढ़ रहे होते थे हॉस्टल में कहीं बाहर, तो मैं ये सुनता था जिसकी बच्चे सफल हैं उसके माँ बाप का जीवन सफल है। तो वो वो टारगेट है वो मैं लेके चल रहा था कि भी बच्चा सक्सेस करना है, चाहे स्पोर्ट्स में हो चाहे एजुकेशन में हो, मतलब तकरीबन ये मैं खुद सोचता था। तो मैंने कई बार इसको बोला भी था, फिफ्थ तक मैं तेरे को देखूंगा, पाँचवीं क्लास तक अगर तू एजुकेशन में अच्छा रहेगा तो फिर दूसरी तरफ ध्यान नहीं देंगे, और नहीं तो फिर मैं तेरे को किसी स्पोर्ट्स एकेडमी में डालूंगा, क्योंकि ये हेल्थी हाइट अच्छी थी और हेल्थी था।
हाइट बहुत अच्छी है,
और मेरे को इसने स्पोर्ट्स के बारे में डालने के लिए बोला भी, जैसे रेसलिंग का haryana का फेवरेट गेम, और उसके लिए भी बोला क्योंकि बहुत अच्छा अपने साथ वालों में बहुत अच्छा हेल्थी था और मेहनती था, क्योंकि ऐसे ही बच्चे कहीं भी सक्सेस होते हैं। तो स्पोर्ट्स वाली जो लाइफ है और ये एजुकेशन लाइफ है, इसमें मैंने इसको मतलब जज करने के लिए छोड़ दिया। तो इसने फर्स्ट से लेके फिफ्थ क्लास तक,
आपकी भावनाओं पे आशाओं पे खरे उतरे।
मतलब ये फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड ऐसे चलता रहा।
क्या बात। अच्छा, आपने एक बात कहा, चलो मैं, मैं रोकता हूँ एक मिनट।
फिर
आपने कहा जिसके बेटे सक्सेस हैं उनका माँ बाप का जीवन सफल है, तो सक्सेस के लिए पढ़ना पड़ता है। लेकिन साथ साथ एक बात और भी लागू होती है आज के समाज में, बेटे सक्सेस हैं लेकिन माँ बाप आश्रमों में पड़े हैं। आज रोज़ सौ आश्रम खुल रहे हैं भारतवर्ष में। आज एक देखोगे उस जगह दूसरा आश्रम नया खुलता जा रहा है, तो वो भी किसी के माँ बाप हैं। ऐसा नहीं है वो कोई ग-, ऐसे अनाथ घूम रहे हैं, उनके भी बच्चे हैं, बड़ी बड़ी पोस्टों पे नौकरी कर रहे हैं। अमेरिका कोई बड़ी बड़ी पोस्टों पे बैठे हैं, कोई डीसी है, कोई बड़े बड़े इंजीनियर है, तो वो भी कहीं ना कहीं उन लोगों की कमी है, माँ बाप को आश्रम में छोड़ दिया। तो ये कहीं हमारी ज़्यादा शिक्षा का प्रभाव तो नहीं है, संस्कार नहीं दिया, खाली शिक्षा दी, हमें शिक्षा नहीं संस्कार भी चाहिए साथ।
बिल्कुल जी, आपने सही बोला, मैं आपको यही बात बोलने वाला था। जब इस तरह की कोई कहानी होती है पेरेंट्स के साथ तो वो बच्चे की कमी नहीं है, वो जो जब वो डेवलप कर रहा होता है तो उसके साथ साथ हमें जो हमारा कल्चर है, संस्कृति है, उससे उसको वांछित नहीं रखना चाहिए, चाहे वो किसी प्रकार की हो।
और बच्चा कामयाबी ज़्यादातर मतलब सक्सेस का मतलब होता है हर साइड से। ये नहीं है कि आपने एजुकेशन हासिल कर ली, बाकी कोई कहीं भी जाए, कुछ नहीं। तो अपनी जो संस्कृति है उसको भी जानना, अपने जो बुज़ुर्ग हैं उनकी सेवा भी करना, अपने साथियों को भी देखना, और किसी को बुरा भी नहीं लगने देना, किसी को प्राउड भी फील नहीं होने देना, सबको कोऑपरेट करके चलना, वही सक्सेस होता है हंड्रेड परसेंट।
जी, मैं आपके पास दोबारा लौटता हूँ। मेरे हम jhinjhar गांव में मौजूद, jhinjhar गांव charkhidadri नया जिला बना haryana राज्य का, और साहब गांव का लड़का sunilphogat सतहत्तरवां रैंक, पूरे भारत में एक आईना दिखा दिया है सब लोगों को। आप सोचते होंगे बड़े घर के बच्चे ही डीसी बन सकते हैं, एसपी बन सकते हैं साहब, और एसडीएम बन सकते हैं, तहसीलदार बन सकते हैं, लेकिन ये मिथ्या है साहब। आप कहते हैं गॉड गिफ्ट होगा, साहब गॉड गिफ्ट भी नहीं है, सिर्फ रास्ता मेहनत, लगन और जुनून से जाता है उस सड़क पे। और साहब आप जाना चाहते हो शॉर्टकट तरीके से, शॉर्टकट से कभी कोई कामयाब नहीं होता। इस बच्चे ने बड़ी मेहनत की, आज इस जगह पहुंचा है। पूरे भारत के गांव के बच्चों को एक शिक्षा दे के जा रहा है ये लड़का, ये डीसी पद पे हो सकता है तो साहब आप क्यों नहीं हो सकते? गांव का लड़का है ये, और गांव में रहा है। विशेष बात ये है क्योंकि कई माँ बाप बहुत बड़ी गलती भी कर देते हैं, अपने बच्चे को हॉस्टल में ही डाल के और हॉस्टल में ही पढ़ा के कभी गांव में बुलाते नहीं, कभी अपने पास ज़िंदगी भर नहीं बुलाते हैं। वो दादा दादी, माँ पिता, ताऊ चाचा, भाई बहन, बंधु सबको भूल जाते हैं। उनको पता ही नहीं होता रिश्ते नाते आखिर होते क्या हैं। आखिर उन माँ बाप को अनाथ आश्रम में जाना पड़ता है। तो कुछ कमियां माँ बाप की भी होती हैं, क्योंकि संस्कार से वंचित हो जाता है, घर कभी बुलाते नहीं हैं। उनको क्या पता माँ बाप का प्यार होता क्या है, उनको क्या पता दादा दादी का प्यार होता क्या है, उनको क्या पता बुआ चाची भाभी का क्या प्यार होता है। sunilphogat, मैं आपको सैल्यूट करता हूँ, आपके पिताजी को, आपकी माताजी को, आपसे ज़्यादा स्ट्रगल किया इन्होंने, मानते हो?
हाँ जी सर, मेरे से ज़्यादा स्ट्रगल किया है, मेरे को एक बेस प्रोवाइड करवाया इन्होंने, और उस बेस को पाने के लिए स्ट्रगल इन दोनों ने किया था सर।
अब लोग सोचते हैं इतना सतहत्तर बार रंग के sunilphogat कोई बहुत ही ऊपर से उतर के ऊपर से ही नीचे रख गया, ये ऐसा, तो कुछ कहना चाहेंगे उन बच्चों को? ये कहते हैं, कोई कहेगा गॉड गिफ्ट है, ये तो भगवान ने गॉड गिफ्ट दिया।
नहीं सर, गॉड गिफ्ट कुछ नहीं होता सर, हार्ड वर्क रहता है सब कुछ, और ना मैं कहीं ऊपर से उतर के आया। वो मेरे तो दोस्त भी यही कह रहे थे अगर तूने कर लिया तो हम तो कर ही लेंगे। फिर जब मेरा रिजल्ट आया उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा कि अगर तेरा ही हो गया तो हमारा हो ही जाएगा, वो हमें कॉन्फिडेंस आ रहा है। क्योंकि सर जो हमारा फ्रेंड सर्कल था उसमें मैं सेलेक्ट हुआ था ऐसे, तो वो कह रहे थे कि अब हम भी कर लेंगे। तो हार्ड वर्क है सर सब कुछ, और एक राइट डायरेक्शन राइट वे में वो ऑफ कोर्स आपको सक्सेस दिलवाएगा।
अच्छा sunilphogat, क्या एक बार हमने UPSC की परीक्षा तैयारी की, आप एक बार दो बार, तो क्या फिर हार मान के बैठ जाना चाहिए कि सारे रास्ते बंद हो जाते हैं और चलते? मैं एक बात और जानना चाहूँगा, अब कई बच्चे कहते हैं हमने छः बार एग्जाम दे दिए और छः बार UPSC परीक्षा क्लियर नहीं कर पाए, तो क्या दी एंड उनकी लाइफ का क्या सारे रास्ते बंद हो जाते हैं उनको वहाँ से? क्या फेलियर कोई शिक्षा दे के नहीं जा सकता? कोई ऐसा थोड़ी है चार सारे रास्ते बंद हो गए, हम तो सब कुछ अंधेरा अंधेरा है, अब हम कुछ कर नहीं सकते, हमारा तो ये सपना था। क्या कुछ कहेंगे उन बच्चों को?
सर फेलियर किसी भी एग्ज़ाम में एंड नहीं होता सर किसी भी चीज़ का। जब हम किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होते हैं तो हमारे लिए लाइफ बन जाता है। हम उसमें फेल हो जाते हैं, हम सोचते हैं कि सब कुछ ख़त्म हो गया, पर ये तो एक शॉर्ट टर्म है सर, ये जो कंडीशन होती है। अब थोड़ी दिन बाद हम उसके ओवरकम आते हैं, अभी किसी दूसरे एग्ज़ाम के लिए तैयारी करते हैं, उसमें फेल हो जाते हैं हम, फिर तीसरे के लिए तैयारी करेंगे, एक ना एक दिन हमें सक्सेस ज़रूर मिलेगी सर। और UPSC लाइफ नहीं है। मैं वहाँ पे रहता था, मुझे पता चला इतने इतने इंटेलिजेंट बच्चे थे सर, छः छः इंटरव्यू दे रखे हैं उन्होंने लगातार कंटिन्यूसली फर्स्ट टाइम से, फिर भी सिलेक्शन नहीं हुआ। तो वो मेरे से ज़्यादा इंटेलिजेंट हुए क्योंकि मेरा तो पहला इंटरव्यू था ये। तो सर UPSC के बाद भी लाइफ है, और एक UPSC की तैयारी करने के बाद बहुत ज़्यादा रास्ते खुल जाते हैं आपके सामने। कई स्टेट सर्विसेज के एग्ज़ाम आप दे सकते हो, सी ए पी एफ का एग्ज़ाम आप दे सकते हो, ई पी एफ ओ का एग्ज़ाम आप दे सकते हो, तो सी जी एल का एग्ज़ाम आप दे सकते हो। तो UPSC में फेलियर सर सपना टूटता है, सबको बुरा लगता है, पर उससे ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो जाती। क्या पता उससे आगे ज़िंदगी में बहुत कुछ अच्छा लिख रखा हो। तो मैं तो उस चीज़ में बिलीव करता हूँ।
तो sunilphogat ने साफ कहा है, साहब एक रास्ता बंद होता है, चार रास्ते खुल जाते हैं उसी जगह से। आप कुछ भी कर सकते हैं, भगवान ने ये मंजूर नहीं था, शायद और कुछ मंजूर हो। तो साहब आप हताश मत होइए, क्योंकि हताश होकर घर पे बैठ जाते हैं। तो साहब अब घर पे बैठने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, आप चलते जाइए, दुनिया क्या कहेगी दुनिया पे छोड़िए, आप अपना बेस्ट दीजिए, अपना गोल अचीवमेंट कीजिए, मुझे करना क्या है, जाना क्या है। अगर आप पाँच साल दे देते हैं एक जगह तो सक्सेस निश्चित तौर पे होंगे। मुझे ये बताइए, जैसे आपने दस घंटे आठ घंटे रेगुलर पढ़ाई की, तो जैसे बीच में क्या कुछ ब्रेक भी लेते थे, और ब्रेक के साथ साथ आप क्या मोबाइल में गपशप करते थे, व्हाट्सएप खेलते थे, या फिर कोई फिजिकल कोई गेम करते थे, या फिर बाहर जाके कोई गोल गप्पे सप्पे मारते थे?
सर बीच में मैं ब्रेक लेता था, मेरे पास फ़ोन तो नहीं है व्हाट्सअप और ये चलाने के लिए, छोटा फ़ोन रखता था सर मैं। अ, पर जब मैं ब्रेक लेता था तो बीच में ये था मेरा कि दो तीन घंटे के लिए पढ़ूँगा, आधे घंटे का ब्रेक लूँगा ताकि दिमाग फ्रेश हो जाए और फिर से पढ़ने के लिए एनर्जी आ जाए। कुछ खा पी लेता था उस टाइम में मैं। शाम को मैं एक घंटे का ब्रेक लेता था सर, उस टाइम मैं पार्क में घूमने चला जाता था, घूम फिर के बाहर थोड़ा देख के फ्रेश होके और मैं वापस अपने रूम पे आके फिर पढ़ने लग जाता था सर। ये मेरा रूटीन था, क्योंकि ये कंटिन्यूसली जब पढ़ने लग जाते हो तो उसी दिमाग के ऊपर बर्डन क्रिएट हो जाता है, तो उसको आपको थोड़ा माइंड को फिर से उसी एनर्जी लेवल पे लेके आने के लिए ब्रेक चाहिए होते हैं सर बीच में।
ये मोबाइल का कितना प्रयोग करते थे? YouTube से कुछ सहारा लेते थे बच्चे भी देख रहे हैं आपको
सर मैं कीपैड मोबाइल यूज़ करता था और मेरे पास ये नहीं था स्मार्टफोन अभी, मैं ये फ़ोन यूज़ करता था सर, और आज भी यही है। मैं देखूँगा चेंज करूँगा इसको अभी। तो मैं तो यही कहूँगा स्मार्टफोन से जितना ज़्यादा दूर रहा जा सके उतना रहे, क्योंकि मेरे दोस्त थे जो साथ रहते थे वो भी यही कहते थे इसमें मज़ा आने लगता है सर स्मार्टफोन में, बट माई मेंटल डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा क्रिएट करता है ये।
YouTube का सहारा नहीं लेते?
YouTube अगर मेरे को चलाना होता था तो सर मैं लैपटॉप के ऊपर या फिर दोस्तों के फ़ोन पे ऐसे देख लेता था, उसमें कुछ वीडियो वगैरह देखनी होती, मॉक इंटरव्यू देखने होते थे मुझे टॉपर्स के जो मेरे सीनियर रह चुके हैं उनके, तो उसके लिए मैं वो सोर्सेज यूज़ करता था सर।
सत्यत्र का है संतुष्ट है?
सर खुशी हुई थी, पर जब मैंने देखा तो मेरे को लगा कि मैं कुछ और अच्छा कर सकता था, पर हमें कहीं ना कहीं सेटिस्फाई करना पड़ेगा। अगर मेरी टॉप बीस में रैंक आ जाती, मैं सोचता कि टॉप दस में आ जाती तो अच्छा था। टॉप दस में आने के बाद मैं सोचता कि मैं टॉप पाँच में आ जाता तो अच्छा रहता। तो मेन यही है सर, हमें सेटिस्फाई होना पड़ेगा कहीं ना कहीं, और मैं खुश हूँ सर अभी फ़िलहाल।
तो आपकी मम्मी से कुछ पूछे तो बात।
हाँ सर पूछ सकते।
जी क्या नाम?
अनीता देवी।
तो क्या कहेंगे बेटों के लिए?
क्या मैं तो यही कहती हूँ, सभी ऐसा बेटा पैदा करे, दुनिया की सेवा करे, अपना नाम रोशन करे, गांव का करे, अपने भारत का करे। मेरा बेटा बिल्कुल एकदम सिंपल it है, न किसी चीज़ का खाने पीने का शौक है, न पहनने का था, न फ़ोन का था, न किसी चीज़ की जिद करता था मेरा बेटा कभी भी।
तो बहन जी मैं एक बात जानना चाहूँगा, आप संतुष्ट हैं बेटे से?
मैं बिल्कुल संतुष्ट हूँ मेरे बेटे से।
कुछ बेटे को कुछ कहना चाहेंगे? बेटा ज़िंदगी भर आपकी बहुत बड़ी एक पूरा जिला होता है आपके पास और लाखों लोग आएंगे काम करवाने के लिए, तो अमीर तो काम करवा के चलते बनते, गरीब की कोई पहुंच नहीं होती, कोई पूछता नहीं, वो बेचारे तड़फते घूमते हैं, पॉलिसी जारी करते हैं ऐसे में बैठ के, यह नहीं पता वो पॉलिसी जारी करने से पहले गरीबों पे क्या गुजरे।
मेरा बेटा सबसे पहले गरीबों की सुनेगा और गरीबों गरीबों की सेवा करेगा। पैसे वाले को तो हर कोई करता है, हम गरीब हैं, गरीब थे, अब आगे तो हम नहीं रहेंगे गरीब। हमने जो कुछ देखा है ना वो हमें अपने बेटे को बताया भी है, अगर हम इतने परेशान हैं गरीबी से और गरीबों की कोई नहीं सुनता, गरीबों का कोई काम नहीं करता, तो मेरा बेटा सब गरीबों का काम करेगा, गरीबों की सुनेगा, पैसे वाले का बहुत कम काम करेगा। जिनके पास पैसा है वो अपना पैसे से करवा लेगा, गरीबों की कोई पैसे से भी नहीं होता और बातों से भी नहीं होता, तो उनका भी तो कोई करना चाहिए, मतलब दुनिया में कोई ऐसा बंदा हो उनकी भी कोई सुनाई करे।
मुझे एक बात बताइए, गाय की सेवा करते थे? गाय की और लावणी वगैरह फसल काटना, ये
गाय की गाय की सेवा करते थे।
हाँ जी किया है, खेतों में भी काम किया है सर, गाय तो है भी अभी भी घर पे, तो सारे काम किए हैं सर।
बहुत बहुत धन्यवाद जी आपका।
धन्यवाद सर।
मेरे साथ ये sunilphogat बने होते खास बातचीत में, तो इस पर आप क्या सोचते हैं सभी इन बातों के साथ। मैं munnalamba, मेरे सहयोगी हिमांशु लांबा के साथ, haryananews24। नमस्कार, जय हिंद।